हेलो फ्रेंड, मैं आपका तरह मेरा लेके आऊँ एक नई वीडियो जिसमें बताऊंगा आपको सिटी हेड और सर्वाइकल एक बार में कैसे कर सकते हैं और क्वालिटी अच्छी कैसे ला सकते हैं। सबसे इजी, सबसे आसान तरीका। सबसे पहले आपका स्वागत है मेरे Radiology Dept यूट्यूब चैनल पे। तो सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन पेशेंट का करेंगे, नाम, ID, age, male female, exam. Patient का नाम सेम हो सकता है, पेशेंट की आईडी सेम नहीं हो सकती। उसके बाद हमने क्या करना है कि पेशेंट की पोजीशन वगैरह देख लेनी है कि पेशेंट कैसे लेटा हुआ है। हेड में जाके हम पेशेंट के हेलिकल या स्पाइरल, दो हमारे पास ऑप्शन है। हेलिकल में क्या होगा, जो हमारी स्कैन होएगी वो रुक रुक के चलेगी, तीन सेकंड चली फिर रुक गई, फिर उसके बाद फिर चली रुक गई, फिर चली फिर रुक गई। तो हम हेलिकल में नहीं लेंगे क्योंकि पेशेंट ट्रॉमा वाला है, पेशेंट हिलेगा तो स्कैन में प्रॉब्लम आएगी। तो मैं स्पाइरल स्कैन उठा रहा हूँ। स्पाइरल में क्या होएगा, पेशेंट की जो स्कैन है हम प्रेस करेंगे बटन, बटन प्रेस करने के बाद जो हमारी स्कैन है वो एक बार में पूरी स्कैन फिनिश करके ही रुकेगी, ठीक है। उसमें कोई स्टॉप नहीं आएगा, उसमें कोई वो नहीं आएगा। तो इसमें मैं लेंथ, लेंथ में थोड़ी बढ़ाऊंगा ताकि जो पेशेंट की मुझे हेड का मैंने प्रोटोकॉल उठाया तो उसमें सिर्फ हेड का ही आएगा, दो सौ छपंजा या जितना भी आता है तो उस अकॉर्डिंग आएगा, सिर्फ हेड पे आके रुक जाएगा, तो थोड़ा सा फेस कवर होएगा, इसलिए मैंने इसकी लेंथ बढ़ा दी है। और मैंने इसका नाम भी चेंज कर दिया है। यदि आप देखोगे ब्रेन और सर्वाइकल, पहले सिर्फ इसका हेड करके था तो मैंने इसमें ब्रेन और सर्वाइकल लिख दिया है, ठीक है। यदि आपको नहीं दिख रहा तो आप जूम करके इसको देख सकते हो। तो अभी मेनली बात है जो मैंने बताया था आपको हेलिकल, हेलिकल में जो स्कैन है वो रुक रुक के आता है, जैसे कि मैंने आपको बताया है। तीन सेकंड मशीन चलेगी तो उसके बाद कुछ टाइम का हमारा डिले आ जाएगा। उसमें क्या होती है, जो हमारी ट्यूब होती है वो कम फूकती है, ठीक है, कम यूज़ होती है, ठीक है। बट जो स्पाइरल प्रोटोकॉल होता है होता है पेशेंट की जो स्कैन है पूरी हाई रेजोल्यूशन आती है और पूरी जो ट्यूब है वो फूकती है और मतलब कि यूज़ बहुत ज़्यादा होती है और उसका टाइमिंग बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि हेलिकल में तो हमने ब्रेक ले लेके करना होता है। तो जो स्पाइरल होता है, स्पाइरल में एक बार में जाएगी जो मशीन है, मशीन का पूरा जोड़ लग जाता है वहाँ पे एक स्कैन करने में, ठीक है। तो यदि हेड और ब्रेन करेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा, एट्टी फोर एट्टी थ्री के आसपास में टाइम जाएगा। यदि हम हेलिकल में करते तो हेलिकल में कम टाइम में हमारी जो स्कैन थी वो ख़त्म हो जानी थी, उसमें हमारी जो ट्यूब है वो भी कम फूकनी थी, ठीक है। तो इसमें आप ध्यान से देखना है कि हमें जो टोपोग्राम है वो ब्रेन का लेटरल वाला ही आएगा, ठीक है ना, साइज में। तो बस आपने उसी में जाके जो इसका एरिया है बढ़ा देना है। बढ़ाने के बाद हमने सर्वाइकल का जितना एरिया आपको चाहिए होगा, यदि आप देखना चाहते हो कि इसमें फेस भी कवर हो जाए तो आप उसमें एफ ओ भी आगे की ओर बढ़ा सकते हो और पीछे की ओर बढ़ा सकते हो, जिसे हम अंटीरियर और पोस्टीरियर बोलते हैं। आगे वाले पार्ट को अंटीरियर और पीछे वाले को पोस्टीरियर। ऊपर वाला जो पार्ट होता है हाई पराइटल, उसे हम सुपीरियर बोलते हैं, और नीचे चिन वाला पार्ट होता है सर्वाइकल का, ठीक है, तो उसे हम बोलते हैं, बताइए आप क्या बोलेंगे? जी हाँ, बिल्कुल सही, उसे हम इन्फीरियर बोलेंगे, ठीक है। इन बातों का आपको ध्यान होना चाहिए, तभी आप सीटी में बता सकोगे या एक्सरे में बता सकोगे इंटीरियर क्या है, पोस्टीरियर क्या है, क्योंकि सीटी और एमआरआई में सारी जो गेम है, फंडा है, तो ये सूत्र होते हैं हमारे छोटे छोटे, तो उसे बोल सकते हैं हम कि रूप की अंटीरियर वॉल, ठीक है, anterior wall of orbit, anterior wall of maxilla, ठीक है, मैक्सिलरी साइनस, ठीक है, मैक्सिलरी बोन, जैसे भी है, हम anterior, posterior, medial, lateral, inferior, superior, इसी का सारा होता है। यदि आपको इसके बारे में अच्छे से पता चल जाएगा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी।
तो फिर आपको पता चल गया होगा कि हेलिकल और स्पाइरल क्या होता है। तो अभी हम स्कैन करते हैं। मैंने जो स्कैन है लोड करा, लोड करने के बाद स्टार्ट का ऑप्शन आया, प्रेस करा, तो अभी जो सेकंड चल रहे हैं हमारे डिले के, उसमें हमारा हेड आ गया है, फेस आ गया है, सर्वाइकल का आ गया है। क्यों आया? क्योंकि हमने जो लेंथ थी वो लेंथ हमने बढ़ा दी थी, इसलिए हमारा जो स्कैन है वो ईज़िली हमें अच्छे तरीके से मिल गया हेड, फेस और सर्वाइकल का। जितनी आपको रिक्वायरमेंट है तो आप उस अकॉर्डिंग अपनी लेंथ बढ़ा सकते हो, उसमें आपको जो स्कैन है वो ईज़िली मिल जाएगी। तो अभी हमने ध्यान रखना है हेड से लेके हमने सर्वाइकल का करना है, ठीक है। तो जो फेस है वो भी मैंने कवर कर लिया क्योंकि उसमें मुझे सिर्फ एफ ओ बी खोलना था, हमारा एक्स्ट्रा कोई मशीन नहीं फूकनी थी, ठीक है। तो मैंने एफ ओ बी बढ़ा के मैंने मूव करा, मूव करने के बाद अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो स्टार्ट होने के बाद जो हमारा स्कैन है वो नीचे से ऊपर की ओर जाएगा, काउडल की, काउडल से क्रेनियो की ओर जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो जो सर्वाइकल लेवल का स्कैन है हमें मिल रहा है, सर्वाइकल आ रहा है हमारा, मिड सर्वाइकल के पास हम पहुँच गए हैं, ठीक है। तो इसमें मेनली आपने देखना कि जो पेशेंट की पोजीशन है बहुत मायने रखती है। यदि पेशेंट की पोजीशन सही नहीं होएगी तो आपका जो स्कैन है वो बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा, सिमेट्रिबल नहीं आएगा। ये जो हमारा स्कैन था मैंने कोशिश करी है कि पूरी सिमेट्रिबल ही हो, बट जो पेशेंट है अनकॉन्शियस है, वेंटी पे पेशेंट है, ट्रोमेटिक पेशेंट है, पूरा ब्लीड ब्लीड हुआ पड़ा पड़ा था पेशेंट है, इसलिए जो इसकी पोजीशन में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम आई, बट मैंने अपनी तरफ से जितना हो सका उतना अच्छा इसकी पोजीशन बनाई है। तो अभी हमने हेड के पास पहुंच रहे हैं, आप देख सकते हो पेशेंट के राइट साइड में काफ़ी ज़्यादा ब्लीड आ रही है, ठीक है। ये एस जी एच लग रहा है, इसमें थोड़े थोड़े से आपको बबल्स भी दिखेंगे, ठीक है। यदि आपको एक्सपीरियंस होएगा अच्छा तो आप इसमें फ्रैक्चर भी देख सकते हो सॉफ्ट विंडो में ही, क्योंकि उस एरिया में जो बोन है वो अंदर को थोड़ी सी बेंड हुई होती है, ठीक है, उससे क्लियर हो जाता है कि ये फ्रैक्चर है या क्या है, ठीक है। अभी जो हमारा स्कैन है वो कंप्लीट फिनिश हो चुका है, ठीक है। तो अभी मैं रिकॉन करूँगा इसका सेकंड रिकॉन। सेकंड जो रिकॉन है हमारा, ठीक है, वन एम एम की कट मिल रही है जो हमारे लिए पूरे सफिशेंट है, ठीक है। बाकी आप अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग इसको रिकॉन कर सकते हो, one point zero point seven, zero point six, zero point three या वन पॉइंट वन या जितने भी आपको कट्स चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग इसको रिकॉन कर सकते हो और आप अपने अकॉर्डिंग इसकी विंडो चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये सारा आपके पास है। मैंने एक अलग से रिकॉन की विंडो बनाई है कि यदि आपका एरिया अंटीरियर पोस्टीरियर कम हो जाए तो आप उसको कैसे बढ़ा सकते हो, विंडो कैसे चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो इसकी जो थिकनेस है वो कैसे कम कर सकते हो, कैसे बढ़ा सकते हो, वन की कैसे कर सकते हो, जीरो पॉइंट सेवन की कैसे कर सकते हो। यदि आपको डिटेल में जानना है तो आप मेरे चैनल पे जाके रिकॉन नाम से एक वीडियो मैंने डाली हुई है, तो आप उसको देख सकते हो। आपको काफ़ी ज़्यादा उससे नॉलेज मिलेगी ताकि फ्यूचर में जब आपको पेशेंट को बुलाने की दोबारा ज़रूरत ना पड़े। तो थोड़ा बहुत जो एरिया कट जाता है तो आप वही से रिकॉन एरिया बढ़ा के, एफ ओ बी बढ़ा के अपना स्कैन इंक्लूड कर सकते हो। यदि आपको देखोगे नहीं तो आपको नॉलेज नहीं बढ़ेगी, तो आपको पेशेंट दोबारा करना पड़ेगा, एफ ओ बी बढ़ाना पड़ेगा, फिर आपको स्कैन करनी पड़ेगी। जो हमारा एफ ओ बी है वो आगे और पीछे की ओर बढ़ेगा, ठीक है, ऊपर और नीचे की। जितना आपने ऊपर और नीचे से एरिया लिया होगा वो तो उतना ही रहेगा, बट आगे पीछे हमारा एरिया बढ़ सकता है। यदि मैं आपको बता दूं कि मैंने एक सर्वाइकल और हेड का करा था, हेड, हेड लेवल से लेता तो इसका नेक नोज़ है जो और फेस है, टीथ है, वो कट जाते, ठीक है। तो अभी मैंने क्या करना, स्कैन होने के बाद जो एफ ओ बी था इसका बढ़ा देता और आगे को थोड़ा सा पीछे को, जिससे हमारा इसका नोज भी मिल जाता स्कैन होने के बाद। स्कैन होने से पहले नहीं, स्कैन होने के बाद की बात कर रहा हूँ। तो उसमें हमें इसका फेस अच्छी तरह से मिल जाता और पीछे से ओसीपिटल रीजन है वो भी अच्छे से मिल जाता, ठीक है। यदि आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं होगी तो आप पेशेंट को बुलाओगे, लेटाओगे, फिर जाके आप रिकॉन सॉरी स्कैन करोगे, फिर एफ ओ बी बढ़ा के, तो सारा काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसेस हो जाता है। यदि आप ऐसे ही करोगे तो ईज़िली आपकी भी वैल्यू बढ़ेगी कि पेशेंट होने के बाद इसने एरिया इतने इंक्लूड कर लिया, कैसे करा है। चलो जिनको नॉलेज होएगी वो तो अच्छी बात है, बट जिनको नॉलेज नहीं है इस बारे में तो उनके लिए एक नई चीज़ सीखने को मिलेगी। आप अलग से यूट्यूब चैनल पे देखोगे, रिकॉन करके एक मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप देखोगे नॉलेज आपको अच्छी सीखने को मिलेगी। तो अभी जो रिकॉन है हमारा सॉफ्ट विंडो का हो रहा है, ठीक है। रिकॉन होने के बाद इसके बाद एक और रिकॉन होएगा बोन विंडो का। इसका जो रिकॉन है वो बहुत धीरे धीरे जा रहा है। क्यों जा रहा है कि हमने स्पायरल में करा हुआ है, इसके जो कट्स है बहुत कम है थिकनेस के, ठीक है। यदि हम थोड़े से टू एम एम के लेते, थ्री एम एम के लेते, बट उसमें आपको अच्छी तरह से डिफाइन नहीं कर सकते थे कि क्या कोई कंट्यूजन पड़ी हुई है या क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आप इसमें कम जितना भी आपने बोन विंडो देखनी है उसमें शार्पनेस चाहिए होती है विंडो में, और उसकी जो थिकनेस है वो कम होनी चाहिए, ठीक है। सॉफ्ट विंडो में भी ऐसे ही होता है कि आप वन एम एम की कट आपको सफिशेंट है।
अभी जो रिकॉन है वो अपने आप धीरे धीरे होते रहेंगे, ठीक है। जो बोन वाला रिकॉन है वो अभी पेंडिंग है, वो भी धीरे धीरे हो जाएगा। मेनली आपको मैंने स्कैन के बारे में बताना था कि ब्रेन और सर्वाइकल एक बार में कैसे कर सकते हैं ताकि जो इसकी क्वालिटी में भी कोई फ़र्क ना पड़े। तो मे भी आप ईजिली समझ गए होंगे कि कैसे स्कैन करते हैं। Thank you, thank you for watching this video. Please subscribe my YouTube channel और आप मेरे को अच्छी अच्छी अपडेशन के लिए इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, जिसमें मैं नई वीडियो और नई रील्स कुछ सीखने के लिए और जॉब के रिलेटेड भी अपडेशन देता रहता हूँ, ठीक है। तो आप उसको फॉलो करोगे, आपको किसी तरह की कोई क्वेरी है तो आप मेरे को डीएम कर सकते हो। Thank you, thank you so much.